20 मई 2024 को लोकसभा का चुनाव मुंबई में होने वाला है और आज 8 अप्रैल को संजय निरुपम हमारी पार्टी के नेताओं की छवि खराब कर रहे हैं। जानबूझकर हमारे उम्मीदवार अमोल भैया कीर्तिकर पर आरोप लगा रहे हैं। आदरणीय संजय राउत जी को जानबूझकर बदनाम करने का काम कर रहे हैं। चार साल पहले के विषय को आज उठा रहे हैं। इतने दिन आप चुप क्यों थे? 2020 में जब मुंबई करों को खिचड़ी की आवश्यकता थी, घर घर खिचड़ी पहुंचाने का काम उस समय प्रशासन, कार्यकर्ता, शिवसैनिक सभी भाई बहनों ने मिलकर किया। लोगों ने धन्यवाद दिया। लोगों ने एक कुटुंब प्रमुख को जैसे धन्यवाद दिया जाता है, वैसे ही आदरणीय उद्धव ठाकरे जी के प्रति सहानुभूति दिखाई, उन्हें धन्यवाद दिया। यह सब बात विरोधियों को हजम नहीं हो रही है। जानबूझकर जब कांग्रेस पार्टी ने संजय निरुपम जी को पार्टी से निकाल दिया तो उन्होंने जानबूझकर हमारी पार्टी की छवि खराब करने का एक प्रकार से सुपारी उठा लिया है। टिकट के लिए भटक रहे हैं। कोई ऐसी पार्टी नहीं बची है जिसके पास जाकर टिकट की दरकार नहीं कर रहे हैं। जब कुछ सूझ नहीं रहा तो शिवसेना को बदनाम करने की साजिश रची जा रही है। मुंबई करों के सामने अपील करता हूं कि जिस प्रकार उस समय कोविड में हालात थे, जितनी खिचड़ी जिसको मिल रही थी वो उतनी खिचड़ी खा रहा था। आज चार साल बाद उस खिचड़ी का मुद्दा उठाकर जानबूझकर विरोधी दलों के लोग हमारी पार्टी, हमारे नेताओं की छवि को खराब कर रहे हैं। आप सबसे हम अपील करते हैं कि ऐसी अफवाहों पर ध्यान न दें। और रही बात ईडी सीबीआई की, हमारे नेताओं को आप पकड़िए, जेल में डालिए, हम फिर बेल पर आएंगे। हम डरते नहीं हैं। हमारे नेता इस का सामना कर रहे हैं, इस संकट के समय का सामना कर रहे हैं। हम घबराने वाले लोग नहीं हैं। दुख तो तब होता है जब चार साल पुराने विषय को आज आप उठाते हैं और आपके पास कोई आधार नहीं होता है, परिवार तक के लोगों को आप बदनाम करते हैं। ये भाजपा की संस्कृति बहुत जल्दी आजकल नेता इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं अपने ऊपर, क्योंकि भाजपा ही एक ऐसी पार्टी है इस देश में जो परिवार तक पहुंच जाती है और परिवार को आगे करके आपको बदनाम करती है, आप पर निशाना साधती है। ऐसी गंदी राजनीति से हमें नफरत करनी चाहिए। ऐसी गंदी राजनीति करने वालों को Maharashtra और मुंबई की जनता 20 मई को सबक सिखाकर ही रहेगी।